आज 5 सितंबर 2020, आज, आज का दिन बहुत इंपॉर्टेंट दिन है क्योंकि आज ही के दिन टीचर्स डे भी मनाया जाता है, which is the birthday of doctor S Radhakrishnan. He was our first vice president of India, पहले हमारे वाइस प्रेसिडेंट थे, एंड लेटर ऑन इन 1962 में ये प्रेसिडेंट भी बने। He was a very learned person, professor थे, और इसीलिए इसी दिन से जो है हमारा टीचर्स डे भी मनाया जाता है। और आज के दिन ही मैं सब टीचर्स को बहुत बधाई देता हूँ टीचर्स डे की, और सब स्टूडेंट्स को भी कि वो अपनी ज़िंदगी में अपने मुकाम हासिल करेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं आज की न्यूज़। और आज की जो पहली न्यूज़ है that is G twenty foreign ministers meet. ये बहुत कोई इंपॉर्टेंट न्यूज़ नहीं है, कैटेगरी बी में जाएगी। जब हेड ऑफ स्टेट यहाँ पे, अ, मीटिंग होती है, हेड ऑफ गवर्नमेंट की मीटिंग होती है, in that case this meeting becomes important. और ये पूछते भी हैं कि उस मीटिंग में क्या हुआ, अगर कोई खास डिसीजन, डिसीजन लिया गया हो वहाँ पे, और ये कहाँ पे हुई थी, ये बात भी बहुत इंपॉर्टेंट जो है एग्जाम में हमेशा आती है। तो ये जो मीटिंग हुई है हमारी, दैट इज़ फॉरेन मिनिस्टर्स की मीटिंग हुई, और ये वर्चुअल मीटिंग हुई, दैट मीन्स, uh, ऑनलाइन मीटिंग हुई है ये, ये वाली। और इस बार जो जी ट्वेंटी की ग्रुप की मीटिंग हो रही है that is taking place in Saudi Arabia. ये सऊदी अरेबिया में हो रही है, और इसीलिए, अ, इस बार इस मीटिंग की जो, अ, अध्यक्षता है that will also be done by Saudi Arabia. यहाँ पे आपको ये जानना भी ज़रूरी है कि 2020 में it is happening in Saudi Arabia, 2021 में it will take place in Italy, और 2022 में this will take place in India. ये क्वेश्चन एग्जाम में कई बार पूछा भी गया है और पूछा भी जा सकता है। और इस मीटिंग की प्रेसिडेंटशिप में बेसिकली कौन-कौन होते हैं, जो उस साल के, आ, चेयरमैन होते हैं, एक तो वो होते हैं, जो इससे पहले थे वो होते हैं, और नेक्स्ट ईयर वाले बेसिकली दे कोऑर्डिनेट विद द, आपस में कोऑर्डिनेट करके इस मीटिंग को ऑर्गेनाइज करते हैं। This is for the purpose of having a continuity, क्योंकि जी ट्वेंटी का no permanent secretariat, no permanent secretariat.
But it is working through O E C D group का जो सेक्रेटरिएट है पेरिस में, वहाँ से मोस्ट ऑफ द इसकी फंक्शनिंग वहाँ से होती है। So that is about the G twenty. अब यहाँ पे जो क्वेश्चन आ सकता है कभी, जो बन सकता है, ऑल्दो मैंने प-, जैसे पहले कहा कि क्योंकि ये फॉरेन मिनिस्टर की मीट है, ये इंपॉर्टेंट नहीं है, पर यहाँ पे अगर क्वेश्चन आ सकता है तो यही है कि फॉरेन मिनिस्टर्स की मीट जो है, आ, उसकी, आ, चेयरमैनशिप किसने की, तो of course the answer is Saudi Arabia के प्रिंस फैजल बिन फरहान अल सऊद, इन्होंने इसकी चेयरमैनशिप की है। तो यहाँ पे आपको ये भी मालूम होना चाहिए इंडिया में इसे किसने पार्टिसिपेट किया होगा, हमारे external affair minister that is doctor S Jaishankar he participated in this particular meet. यहाँ पे आपको ये भी पता होना चाहिए जी ट्वेंटी की थोड़ी सी हिस्ट्री मैं आपके साथ शेयर करना चाहूँगा। जी ट्वेंटी ग्रुपिंग ये 1999 में ये ग्रुप जो था, आ, फाइनेंस मिनिस्टर्स का ग्रुप बना, और इस ग्रुप की बनाने की वजह थी 97-98 में एक बहुत बड़ा फाइनेंशियल क्राइसिस हुआ था, that is in South East Asia. तो उसके बाद ये फाइनेंस मिनिस्टर्स की मीटिंग जो 1999 में शुरू हुई, और उस मीटिंग में बेसिकली इस ग्रुप में 19 प्लस 1 यूरोपियन यूनियन, तो 19 कंट्रीज़ हैं जो इसके मेंबर हैं, और एक यूरोपियन यूनियन जो है वो भी इसकी मेंबर है। ऑल्दो यूरोपियन यूनियन के बहुत सारे कंट्रीज़ इस 19 कंट्री में इसके मेंबर भी हैं, पर बाकी कंट्रीज़ को इसमें पार्टिसिपेशन देने के लिए यूरोपियन यूनियन को भी मेंबरशिप दी गई है। जैसे मैं कहूँ यहाँ पे, अ, Germany, France, they are independently member of this particular group also, but they are also represented through European Union. और, अ, अर्लियर जैसे मैंने पहले अभी आपको बताया कि इस मीटिंग में मोस्टली फॉरेन मिनिस्टर की मीटिंग होती थी, ये फाइनेंस मिनिस्टर्स की मीटिंग होती थी, 99 में शुरू हुई, और फाइनेंस मिनिस्टर्स बेसिकली जो वर्ल्ड के बैंक्स हैं उन सिस-, और फाइनेंशियल सिस्टम है उसको ठीक रखने के लिए this use to happen. But 2008 में एक बहुत बड़ा फाइनेंशियल क्राइसिस आया, ए बिग फाइनेंशियल क्राइसिस, और दैट उस समय फिर ये डिसाइड किया गया कि यहाँ पे अब हेड ऑफ गवर्नमेंट मीट होगी, हेड ऑफ गवर्नमेंट मीट होगी, and the first meeting took place in Washington.
पहली मीटिंग जो थी वो नवंबर 2008 में वॉशिंगटन में हुई। At that time George W Bush, he was the president of USA. उन्होंने इस मीटिंग को जो था आ, बुलाया था और इसमें जी ट्वेंटी के जितने हेड ऑफ गवर्नमेंट थे दे पार्टिसिपेटेड। अब यहाँ पे वर्ड याद रखना है आपने, head of government, head of government. मैंने हेड ऑफ स्टेट यूज़ नहीं किया, यहाँ पे head of government word use किया है। सो, आपको हेड ऑफ गवर्नमेंट में और हेड ऑफ स्टेट में भी फ़र्क पता होना चाहिए। नाउ इस ग्रुप की नाउ और इम्पोर्टेंस क्या है? इट रिप्रेजेंट्स वर्ल्ड की 90% जो ग, अपने ग्रॉस वर्ल्ड प्रोडक्ट है, मतलब जीडीपी, वर्ल्ड की जो जीडीपी अगर हम कहें तो 90% जो है ये 20 कंट्रीज रिप्रेजेंट करते हैं। वर्ल्ड का 80% जो ट्रेड है that is within these 20 countries, और वर्ल्ड की 2/3 पॉपुलेशन को रिप्रेजेंट करता है and half the land area. इस सब इतना बड़ा ग्रुप है। नाउ आपको ये भी पता होगा कि एट प्रेजेंट अगर हम बात करें दुनिया भर में 193 कंट्रीज हैं। 193 कंट्रीज में ऐसे कंट्री भी हैं जिसकी पॉपुलेशन 500 है, ऐसे कंट्री भी हैं जिनकी पॉपुलेशन 2000 है, देखें, और ऐसे कंट्री भी हैं जिनकी पॉपुलेशन जो है 130 करोड़, 136 करोड़ से भी ज़्यादा है, लाइक इंडिया। चाइना की 140 करोड़ से ज़्यादा है। सो दैट मीन्स ये जो छोटे-छोटे कंट्रीज हैं they are not represented here, but all the big economies are represented in this particular G twenty group. और ये जो ग्रुप है हर साल फाइनेंशियल इश्यूज के साथ-साथ आज की तारीख में और बहुत सारे इश्यूज को आपस में बैठ के डिस्कस करते हैं। और जैसा मैंने कहा कि this meeting is suppose to be held in November 2020 में सऊदी अरेबिया में होनी है। अब ये देखा जाएगा कि ये मीटिंग होती है कि नहीं होती है because of the pandemic, that's a different issue. But ये, आ, अभी तक ऐसा सोचा गया है कि यहाँ पे सऊदी अरेबिया में ये मीटिंग होगी। So that is the information about the G twenty group, और ये बहुत इंपॉर्टेंट ग्रुपिंग है, इसके बारे में आपको पता होना चाहिए। नेक्स्ट न्यूज़ है that is new river route from Tripura to Bangladesh. अब हम देखते हैं कि जो बांग्लादेश है बेसिकली इट इज़, ये चारों तरफ से ऑलमोस्ट ये इंडिया, ठीक है, इधर भी इंडिया है, इधर भी इंडिया है, ये भी इंडिया है, ऊपर असम है, ये इधर मेघालय है, इधर ये दिस इज त्रिपुरा।
त्रिपुरा इज ऑलमोस्ट ये बांग्लादेश के बीच आ जाता है, यहाँ पे आप इसके बीच आ जाता है, ठीक है। सो दी दिस इज ए, अब आ, ये हमारा नॉर्थ ईस्ट है, नॉर्थ ईस्ट है, ठीक है। और मैंने पहले भी आपको बताया था कि यहाँ पे एक छोटा सा रास्ता है जिसे क्या कहते हैं, चिकन नेक कहते हैं, चिकन नेक कहते हैं। बहुत छोटा सा रास्ता है जो कि बाकी रेस्ट ऑफ इंडिया को नॉर्थ ईस्ट के साथ आपस में कनेक्ट करता है। Now this is Bengal. Bengal से अगर कोई सामान इधर त्रिपुरा को भेजना हो या मिजोरम को भेजना हो या बाकी स्टेट्स को भेजना हो, it takes up to two to three days, ठीक है। Now if there is a road connectivity through Bangladesh, it can be achieved in twelve hours, ठीक है। सो उसके लिए भी आपस में एग्रीमेंट हुए हैं और उस एग्रीमेंट के बारे में भी अभी आपको बताता हूँ। बट अभी जो एग्रीमेंट हुआ है that is about the river navigation. यहाँ पे एक रिवर है गोमती, और ये गोमती रिवर के थ्रू यहाँ पे आपस में एक कनेक्टिविटी बनाई गई है, ये कनेक्टिविटी बनाई गई है और इस कनेक्टिविटी के थ्रू जो है आपस में त्रिपुरा में और बांग्लादेश में ट्रेडिंग जो है दैट विल बी डन, या सामान की जो है आवाजाही की जाएगी। बांग्लादेश में जगह का नाम है दैट इज दाउदकंडी और सोनामुरा इन त्रिपुरा, ठीक है। So this is the information जो आपको पता होनी चाहिए। और आपको ये भी पता है कि बांग्लादेश की जो कैपिटल है दैट इज ढाका है। करेंसी क्या है इसकी, टका है। प्राइम मिनिस्टर का नाम क्या है यहाँ पे, ठीक है, Sheikh Hasina Wajed. She is daughter of Sheikh Mujibur Rahman, the first president of Bangladesh, जो कि जिन्होंने uh, बांग्लादेश को नाइनटीन सेवेंटी फाइव में, नाइनटीन सेवेंटी वन में आज़ाद करवाया था। So she is daughter of Sheikh Sheikh Mujibur Rahman. But Sheikh Mujibur Rahman का पंद्रह अगस्त नाइनटीन सेवेंटी फाइव को मर्डर कर दिया गया था एंड वहाँ पे military they had taken over. So that's a supplementary information. Supplementary information में ये भी देखते हैं कि president of Bangladesh is Shri Abdul Hamid.
He is the president of Bangladesh. So इसके बारे में मैंने बताया आपको। तो ये ऊपर से ब्रह्मपुत्रा रिवर आ रही है, इधर से जो है गंगा रिवर आ रही है। गंगा रिवर का नाम यहाँ पे क्या है? पद्मा है। This is also you should know, Ganga is known as Padma here and this is how it comes out. Ganga जो रिवर है ये बे ऑफ बंगाल में ओपन करती है। और ये भी पता होना चाहिए आपको बांग्लादेश के बारे में, सबसे बड़ी जो इनकी पोर्ट है that is Chittagong. Chittagong is the largest port of Bangladesh. और इनफैक्ट ये भी पता होना चाहिए कि China is proposing to develop this port for Bangladesh. और जैसा मैंने पहले कहा आपसे कि इंडिया और बांग्लादेश ही नहीं, बांग्लादेश, भूटान, इंडिया और Nepal, they are trying to have the road connectivity, आपस में रोड कनेक्टिविटी बनाने की कोशिश कर रहे हैं। But recently Bhutan has withdrawn from it. Bhutan जो है इससे विड्रॉ कर गया है, बट इंडिया बांग्लादेश आपस में इसके बारे में एग्रीमेंट कर रहे हैं। और last year Sheikh Hasina Wajed, prime minister of Bangladesh, she was in India, और उस समय भी आपस में ऐसा एग्रीमेंट किया गया था। This is a very minor news, ये क्वेश्चन एग्जाम में नहीं आते हैं, आ, बहुत ही माइनर न्यूज़ है। आ, अगर कोई बैंक स्पेसिफिक क्वेश्चन आ जाए तो वहाँ पे ये पूछा जा सकता है, अदरवाइज नहीं है। Punjab and Sind Bank is one bank which has not been merged with any other bank, और यहाँ पे श्री एस कृष्णन को यहाँ का सीईओ अपॉइंट किया गया है। About Punjab and Sind Bank, it is a बहुत पुराना बैंक है, 1908 में ये बैंक बनाया गया था। Bhai Vir Singh, who was a famous writer, author of Punjab, Punjabi language को प्रमोट करने में भाई वीर सिंह का जो है बहुत बड़ा हाथ माना जाता है। सुंदर सिंह मजीठिया ये uh, uh, एक इम्पॉर्टेंट पर्सनैलिटी थे। तर, भाई तरलोचन सिंह, दीज थ्री पर्सनैलिटीज ये जून 24, 1908 में इन्होंने इस बैंक को एस्टेब्लिश किया था। और आपको ये भी पता होना चाहिए, first Indian bank with Indian capital was Punjab National Bank, which was established by Lala Lajpat Rai, ठीक है, अलॉन्ग विद ट्रिब्यून के जो फाउंडर थे, ठीक है, उनके फाउंडर के साथ मिलके this bank was, Punjab National Bank was established in 1895।
So this is the information. और ये जो अगली न्यूज़ है ये बहुत इंपॉर्टेंट न्यूज़ है, ये तो क्वेश्चन एग्जाम में डेफिनेटली आएगा ही आएगा और ऐसे क्वेश्चन बार बार आते हैं तो इसके बारे में पता होना चाहिए। द ये जो सर्वे किया गया है this is done by the Times World University Ranking 2021 और उसमें यूनिवर्सिटी ऑफ ऑक्सफोर्ड जो है that is at the number 1 university. तो टॉप 10 में जो यूनिवर्सिटीज़ हैं ये टॉप 10 में सारी की सारी या तो यूएस की हैं या यूके की हैं और इंडिया की कोई भी यूनिवर्सिटी टॉप 10 में भी नहीं है, टॉप 100 में भी नहीं है। और इंडिया की जो इंडियन इंस्टीट्यूट ऑफ साइंस है बेंगलोर के situated, that falls into the category of, uh, 300 to 350, वो 300 से 350 की जो कैटेगरी है उसमें वो आती हैं। और ये this university this was establish in 1096, दस सौ छियानवे में ये सबसे पुरानी यूनिवर्सिटी इंग्लिश स्पीकिंग जो वर्ल्ड है वहाँ पे सबसे पुरानी यूनिवर्सिटी है। बट यहाँ पे हमें ये भी पता होना चाहिए कि इंडिया में इससे बहुत बहुत पुरानी यूनिवर्सिटीज़ थीं। और, अ, I have been to Nalanda also, Nalanda मैंने विजिट भी किया था कुछ साल पहले। And what we observe there was कि यहाँ पे जो यूनिवर्सिटी है नालंदा की university, it was, uh, at in around 1200 AD also, यहाँ पे मोर देन 10,000 स्टूडेंट्स यहाँ पे पढ़ा करते थे और 1000 से ज़्यादा टीचर थे यहाँ पे। बेसिकली ये बुद्धिस्ट मोनेस्ट्री थी और, अ, यहाँ पे वो पढ़ाते भी थे साथ में और बहुत फेमस यूनिवर्सिटी थी यहाँ पे। We use to conduct experiments वहाँ पे, अ, नालंदा में। So but this was destroyed. आपको ये भी पता होना चाहिए, अ, दैट महमूद गौरी व्हेन ग्यारह सौ बानवे तिरानवे में जब उसने पृथ्वीराज चौहान को हराया, then he made, uh, India the part of his empire. और उसके एक, uh, कुतुबुद्दीन ऐबक, कुतुबुद्दीन ऐबक, ठीक है, सो ही वाज उनका एक, uh, ही started controlling India on behalf of Mohammad Ghori, Mahmud Ghori. और उनका एक जनरल था, उसका नाम था बख्तियार खलजी। उनका नाम क्या था? बख्तियार खलजी।
He attacked Nalanda and destroyed everything. He destroyed all the books and completely सारी जो यूनिवर्सिटी थी उसे आग लगा दी और जितने भी वहाँ पे टीचर वगैरह थे either they were killed और दे रैन अवे। सो ये बहुत पुरानी यूनिवर्सिटीज इंडिया में थी, जैसे मैंने अभी आपको बताया दैट ये नालंदा के बारे में बताया मैंने आपको। ऐसे ही तक्षशिला, तक्षशिला जो है it was part of Punjab. अभी पाकिस्तान में पेशावर के नज़दीक जो है तक्षशिला एरिया है, वहाँ भी universities they were also destroyed. ये दो यूनिवर्सिटी इंडिया में जो थी बहुत मशहूर यूनिवर्सिटी थी, which was destroyed by the, जो बाहर से आए उन्होंने इसको डिस्ट्रॉय कर दिया। So that is how we come to know about all these universities also. यहाँ पे आपको ये भी पता होना चाहिए कि ये यूनिवर्सिटी की रैंकिंग है वो किस चीज़ के साथ की जाती है। पाँच पैरामीटर हैं, one is teaching, second is research, third is citations, fourth is industry income and the fifth is international outlook. So ये पांच कौन-कौन से पैरामीटर हैं इसका भी आपको पता होना चाहिए। चलिए अब जो नेक्स्ट न्यूज़ है ये भी बहुत माइनर सी न्यूज़ है, बहुत इंपॉर्टेंट नहीं है, बट क्योंकि आजकल बहुत सारी न्यूज़ है नहीं तो इसलिए कह सकते हैं कि ऐसा क्वेश्चन कहीं ना कहीं एग्जाम में आ सकता है। That is deal with Russia for A K forty seven two zero three rifles. Basically ये जो ए के फोर्टी सेवन राइफल है, this was invented in 1947 in Russia. Russia में मिखाइल तिमोफेविच क्लाशनिकोव ने इस 1945 में शुरू करके 1947 में इट वाज ये बनाई गई थी। और आज की डेट में भी this is the most widely used shoulder weapon. बहुत ही डेडली वेपन है, बहुत ही ज़्यादा राउंड है, इसमें फायर करती है, बहुत स्पीड फायर है और ऑल ओवर द वर्ल्ड ये बहुत ही मशहूर राइफल मानी जाती है और इसकी यूटिलिटी जो है सबसे ज़्यादा बेहतर भी मानी गई है। बहुत स्टर्डी और बहुत ही हेल्पफुल है। नाउ बेसिकली उन्हीं के नाम के ऊपर ये ऑटोमेट, बेसिकली ये ऑटोमेट जो है this is a Russian word, इसका मतलब है automatic, automatic Kalashnikov. Kalashnikov is the person, जैसे कि मैंने पहले बताया आपको, जिन्होंने इस राइफल को डिज़ाइन करके इसको बनाया था, तो उन्हीं के नाम के ऊपर जो है ए के फोर्टी सेवन है। फोर्टी सेवन का बताया था आपको क्योंकि फोर्टी सेवन में बनी थी तो फोर्टी सेवन वर्ड इसके साथ यूज़ किया जाता है। आज की तारीख में भी it is the most deadly weapon जो कि यूज़ किया जाता है। So India and Russia they will jointly manufacture this A K forty seven rifle in India. और ये यूपी में कोरवा ऑर्डिनेंस फैक्ट्री में जो है, कोरवा ऑर्डिनेंस फैक्ट्री यहाँ पे ये बनाई जाएगी।
So this is the information ये आपको पता होना चाहिए। बाकी बहुत माइनर न्यूज़ है, कोई इंपॉर्टेंट नहीं है, but simple information. Union cabinet has approved MOU between India and Finland के बीच आपस में एग्रीमेंट हुआ है regarding geology and mineral resources. Another MOU was between Japan and India to improve the quality and textile Indian textile. And ये वाली न्यूज़ जो है, India will host Shanghai Cooperation Organisation. Now ये नवंबर 2020 में तब ये न्यूज़ इंपॉर्टेंट हो जाएगी और यहाँ से क्वेश्चन भी डेफिनेटली आएगा। अभी भी कोई पूछ सकते हैं क्वेश्चन इसके बारे में क्योंकि राइट now नवंबर भी बहुत नज़दीक है। So this is Shanghai Cooperation Organisation. This organisation was constituted in 2001 और इसका जो हेडक्वार्टर है दैट इज़ चाइना में है, इसका इसका हेडक्वार्टर चाइना में है। और चाइना एंड रशिया इन दोनों ने मिलके इस ऑर्गेनाइजेशन को शेप किया और इसमें पहले छः कंट्रीज थे which were the members of this particular group, six countries. But 2017 में दो कंट्री और ऐड हुए, ठीक है। एक तो था इंडिया एंड दूसरा आप ऑटोमेटिकली गेस कर जाएंगे क्योंकि India was made a member at the instance of Russia. Russia ने कहा कि इंडिया को मेंबर बनाना चाहिए, तो चाइना किसे कहेगा आप बड़े आराम से बता सकते हैं, दैट इज पाकिस्तान। तो दोनों को फिर इसका मेंबर बना दिया गया दो हज़ार सतारह में। तो अब there are eight members of this particular group. So this is India, this is Pakistan, this is Russia, this is China, और इधर जो कंट्रीज हैं आपके, ये कजाकिस्तान है और ये ताजिकिस्तान है और यहाँ पे आपका उज़्बेकिस्तान और किर्गिस्तान, ठीक है। So these are the six countries और eight countries I can say जिन्होंने इस आ, ये ग्रुप के मेंबर हैं। इसमें ये वाला जो ग्रीन वाला पार्ट है, दिस इज मंगोलिया, ठीक है, it is not part of this particular group yet. So जैसा मैंने बताया आपको कि 2017 में इंडिया और पाकिस्तान को इसका मेंबर बनाया गया था और 2001 में Russia, China, Kazakhstan, Uzbekistan, Kyrgyzstan और ताजिकिस्तान ने मिल के इस ऑर्गेनाइजेशन को कॉन्स्टिट्यूट किया था। सो so, ये इम, इम, जो इन्फॉर्मेशन है एज सच ये इम्पोर्टेंट है। और यहाँ पे आपको ये भी पता होना चाहिए कि ये ताजिकिस्तान हो गया हमारा, ये किर्गिस्तान हो गया। बेसिकली ये जो ताजिकिस्तान है, यहाँ से सेंट्रल एशिया से what we understand is that Babur जब इंडिया पे आए, ठीक है ना, so he was he had come to India from Uzbekistan, ठीक है ना, तो वो उज़्बेकिस्तान से इंडिया में आए थे और he was a Uzbek, he was born in Uzbekistan. ये ईरान है, ये अफ़गानिस्तान है। अफ़गानिस्तान को इनवाइट किया जाता है but it is not a member. Similarly Sri Lanka को इनवाइट किया जाता है, ये भी इसका मेंबर नहीं है। यस, सो दिस एससीओ आपने देखा होगा ऊपर कि लैंड एरिया बहुत बड़ा है इसके पास, 42% परसेंट of the world population है और 20% परसेंट of the world GDP है। अब ये ग्रुप कितना कामयाब होता है आगे, बिकॉज जैसे अभी चाइना और इंडिया में आपस में डिस्प्यूट हो गया है रिगार्डिंग एल ए सी, नाउ ये कितना आपस में चल पाएगा ग्रुप आगे को देखना पड़ेगा इसके बारे में। तो चलिए हमने जो आज की न्यूज़ की है उसके बेसिस के ऊपर आज कुछ एमसीक्यूज़ हैं, उन्हें भी देखते हैं कि आपको वो एमसीक्यूज़ याद भी है कि नहीं है। Which country hosted the meeting of foreign ministers of the G twenty group in virtual mode? तो वर्चुअल मोड में ये किया गया है, मीटिंग हुई है, और किसने इसकी होस्ट किसने किया है इसने, और आई थिंक सो आप बहुत जल्दी से जवाब दे देंगे, अभी अभी किया है, दैट इज सऊदी अरेबिया। तो चलिए एक क्वेश्चन और पूछ लेते हैं आपसे कि 2021 में हु विल चेयर दिस, कौन सा कंट्री इसका होस्ट कंट्री होगा? दैट इज इटली। और 2022 में कौन सा कंट्री इसका होस्ट होगा? दैट इज इंडिया. तो ये चीज़ भी आपको साथ में याद होनी चाहिए। In new inland water route from Daudkandi in Bangladesh to Sonamura in dash has been started on September 3. तो इंडिया में कौन सी स्टेट के साथ ये कनेक्शन जो एस्टेब्लिश किया है, वाटर रूट एस्टेब्लिश किया गया है? ऑफ कोर्स बांग्लादेश से इंडिया के साथ, इंडिया की कौन सी स्टेट के साथ? तो दैट स्टेट इज त्रिपुरा। तो ये भी पता होना चाहिए। और कौन सी रिवर कौन सी है जिसके ऊपर ये बनाया गया है इनलैंड वाटर रूट, ठीक है जी, ये भी आपको पता होना चाहिए, गोमती। ये बहुत माइनर न्यूज़ है कि M D and C O Punjab जो बनाए गए हैं, एस कृष्णन कौन से बैंक के बनाए गए हैं, that is Punjab and Sind Bank, not important at all. Times World University Ranking 2021 has placed which university at the top? Basically ये चार पांच ही हैं जो कि हमेशा टॉप पे आती हैं, तो इस बार once again University of Oxford जो है that is at the highest rank, number one.
Which, which country India finalized a deal to manufacture AK-47? और जैसा आपको पता है कि दिस कंट्री इज रशिया। ये क्वेश्चन कुछ इंपॉर्टेंट है, इसे आप याद रखने की कोशिश करेंगे। Which ordnance factory has, has been identified for assembling AK-47? तो ये कौन सी थी? ऑर्डिनेंस फैक्ट्री कोरबा, जहाँ पे ये कौन सी स्टेट में है? This is in UP. हाँ जी, और जो क्वेश्चन जो है, ठीक है जी, ये क्वेश्चन जो है कि मेज़बानी कौन कर रहा है, तो ये क्वेश्चन तो है, चलिए मान लेते हैं क्वेश्चन बी कैटेगरी क्वेश्चन है, हाँ यू शुड रिमेंबर। पर बाकी सारे के सारे क्वेश्चन जो हैं they are very poor choice, मैं नहीं कह सकता कि यहाँ से कोई क्वेश्चन एग्जाम में आ सकता है। ओके, थैंक यू। ये मैं आपको इन्फॉर्मेशन के लिए ये, अ, क्वेश्चन भी दिखा रहा हूँ, you can look at this.